नमस्कार दोस्तों, welcome to government exam info. तो स्वागत है आप सभी का आज के वीडियो में। तो देखिए एक इंपॉर्टेंट अपडेट है LT के रिगार्डिंग, यानी कि जो सहायक अध्यापक LT है उसके रिगार्डिंग एक इंपॉर्टेंट अपडेट है। तो बेसिकली रिजल्ट जारी किया गया है और इसमें क्या कहा गया देख लेते हैं जल्दी से। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं, ये अपडेट आज का ही है, थोड़ी देर पहले रिलीज़ किया गया है विज्ञप्ति अधिसूचना के रूप में। और यहाँ पर आप देख सकते हैं उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग द्वारा दिनांक 21 जनवरी 2018 को माध्यमिक शिक्षा विभाग एवं जनजाति कल्याण विभाग के विभिन्न विषयों के सहायक अध्यापक LT, जिसका पोस्ट कोड था 87 और पोस्ट कोड है 107, इसके अंतर्गत इन दो पोस्ट कोडों के अंतर्गत जितने भी पोस्ट थे LT के, आ, ये तो आपने नोट कर लिया होगा 21 जनवरी 2018, यानी कि जो 2018 वाले हैं उनके लिए है ये। तो इन पोस्ट कोड के लिए जो सहायक अध्यापक LT के सब्जेक्ट आते हैं इन पोस्ट कोड के अंतर्गत, जिसमें है आपका जनजाति कल्याण विभाग की बात करें तो सहायक अध्यापक LT हिंदी, विज्ञान, अंग्रेजी, गणित, संस्कृत, गृह विज्ञान, कला, व्यायाम, जिसका पोस्ट कोड है 107। इसके लिए डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए, यानी कि जो आपका अभिलेख सत्यापन है, इसके लिए थर्ड मेरिट लिस्ट या फिर औपबंधिक श्रेष्ठता सूची आयोग की वेबसाइट पर प्रकाशित की जा रही है। देखिए 2018 का जो रिजल्ट है वो अभी तक जारी हो रहा है, तो काफ़ी लंबा ये प्रोसेस चल रहा है, ठीक है। तो ये थर्ड मेरिट लिस्ट है किसके लिए है? जनजातीय कल्याण विभाग के अंतर्गत सहायक अध्यापक LT, जिसमें है आपका हिंदी, विज्ञान, अंग्रेजी, गणित, संस्कृत, गृह विज्ञान, कला और व्यायाम, जिसका पोस्ट कोड है 107। तो इसको नोट करना, जो भी उस वक्त के कैंडिडेट हैं 2018 वाले, तो आपको ये ध्यान में रखना है कि इन सब्जेक्ट के लिए इस पोस्ट कोड के अंतर्गत आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होना है। हालांकि लिस्ट पूरा दिया गया है नीचे, ठीक है, तो आप अपना नाम चेक कर लेना, अगर उसमें है तो आपका होगा ही। तो ये थर्ड मेरिट लिस्ट है। उक्तानुसार चयनित अभ्यर्थियों का विषयवार अभिलेख सत्यापन दिनांक 21/10/2021 को आयोग के कार्यालय में होगा। 21/10 यानी कि 21 अक्टूबर को होगा आपका। तो अभी टाइम है आपके पास काफ़ी, एक महीने का पूरा समय बचा हुआ है। बाकी ये डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में क्या-क्या होता है ये आपको पता ही होगा, ठीक है। तो आपको अपने सारे डॉक्यूमेंट ले जाने पड़ेंगे जो भी आपने मेंशन किया होगा अपने फॉर्म में, और उसके दो-दो फ़ोटो कॉपीज़ के सेट, इसके अलावा छः पासपोर्ट साइज़ फ़ोटोज़, और 9:30 बजे आपको मॉर्निंग में पहुंचना पड़ेगा। खैर अभी काफ़ी टाइम है, 21 अक्टूबर 2021 को। बाकी एक फॉर्मेट होता है संवाद 79, उसको फिलअप करके आपको ले जाना पड़ता है। बाकी जो कोविड नाइन्टीन है उसका गाइडलाइन आपको फॉलो करना पड़ेगा। खैर अब जो लिस्ट है इसमें आप देख सकते हैं पूरा, ठीक है, कैटेगरी वाइज ये दिया गया है। तो ये थर्ड मेरिट लिस्ट है, ये भी ध्यान में रखना, तो उसके अकॉर्डिंग देख लेना। अगर आपका सेकंड में नहीं था, फर्स्ट में नहीं था, तो इसमें चेक करना एक बार। तो कुल मिला के ये रिज़ल्ट जारी किया गया है 2018 के लिए, पोस्ट कोड 107 के लिए, ठीक।
इसमें कोई डाउट है आपको तो नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। आ, मैं जानता हूँ यहाँ पर आप लोगों का ये एक सवाल आएगा कि इस बार का रिज़ल्ट कब तक आने की संभावना है। देखिए मैंने ऑलरेडी बताया था आपको, लेकिन कुछ लोग उस पर ऑब्जेक्शन कर रहे थे कि इतनी लेट कैसे हो सकता है। ठीक है, मैंने आपको बताया था दिसंबर में भी दिसंबर में आ जाए, हालांकि कुछ लोग कह रहे हैं कि अक्टूबर में आ जाएगा। देखिए जल्दी आ जाए तो काफ़ी अच्छी बात है, वो तो मैं भी चाहता हूँ कि आपके रिजल्ट जो हैं जल्दी आ जाएँ, ठीक है। लेकिन एक्चुअली में कब आएगा ये भी तो सोचने वाली बात है, क्योंकि जब आयोग कह रहा है कि छः से छः महीने एटलीस्ट लगते हैं ऑफलाइन एग्ज़ाम में, तो ये मान के चलें कि अभी चूँकि एग्ज़ाम अभी कुछ समय पहले ही हुआ है, तो हो सकता है दिसंबर प्रोबेबली जनवरी, मैं सिर्फ कह रहा हूँ, ठीक है, मुझे भी नहीं पता है, हो सकता है जल्दी आ जाए या डिले हो जाए। लेकिन जो आयोग ने बताया था अपने एक संवाद में कि जो ऑफलाइन एग्ज़ाम है उसमें छः महीने का टाइम लगता है, तो इस वजह से मैं ऐसा कह रहा हूँ। मैं ये चाहता हूँ कि जल्दी आ जाए, लेकिन चाहने से कुछ नहीं होता है। फिर भी पेशेंस रखें क्योंकि रिज़ल्ट तो आना ही है आपका, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं जल्दी आ जाए। इसके बारे में आपका क्या कहना है कमेंट करके आप बता सकते हैं, ठीक। तो इस वीडियो को शेयर कर देना ताकि जितने भी ये कैंडिडेट इसमें सेलेक्टेड हैं उनको ये जानकारी मिल जाए। और आप सभी को कॉन्ग्रेचुलेशन जिनका भी नाम इसमें आया है। हालांकि ये थर्ड मेरिट लिस्ट है और काफ़ी धीरे धीरे ये प्रोसेस चल रहा है आपका। तो बस आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए धन्यवाद। वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, इसी तरह के सभी अपडेट्स और एग्जाम की प्रिपरेशन के लिए। धन्यवाद।